कांग्रेस ही बीजेपी है और बीजेपी ही कांग्रेस है। कांग्रेस जो है वो आरएसएस की माँ है, जननी है, बीजेपी बच्चा है। सोचिए, ये बात मैं दावे के साथ कहता हूँ और मैं जब कोई बात कहता हूँ तो उसके पास फैक्ट होता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि जब बीजेपी कह रही है कि तमाम छोटे-छोटे दुकानों के नाम पर उसके मालिक का नाम लिखिए ताकि उसकी जाति या धर्म पता चल सके। अब सबको पता है कि मुस्लिम समाज के दुकान जब लिख दिया जाएगा नाम तो उसके हिंदू बहिष्कार करेंगे, और सबको पता है जब दलित, पिछड़े, आदिवासी और किसान मुसलमानों से न नहीं लड़ रहे होते हैं तो उनके जाति के नाम पर शोषण होता है। मतलब कोई भी दलित पिछड़े के दुकान में खाना नहीं खाना जाएगा, तो एक तीर से दो निशाना है। लेकिन सोचिए, कांग्रेस कह रही है, हिमाचल कांग्रेस, राजीव शुक्ला कह रहे हैं कि इसमें कोई गलती नहीं है। कांग्रेस के सवर्ण नेता हो या बीजेपी, कोई फर्क है क्या? लेकिन ये तो कुछ भी नहीं है। मैं आपको ले चलता हूं जयपुर। जयपुर में पूरी की पूरी कांग्रेस जो है वो बीजेपी हो गई। और यही नहीं, बीजेपी वालों ने गंगा जल और गौमूत्र का लेप लगाकर शुद्धिकरण करवाया। जयपुर नगर निगम में उनके नाम सुनिए जो लोग हैं, ज्योति चौहान, मृदुला, मनोज मृदुल मुदगल, उत्तम शर्मा, ज्योति चौहान, पूरे के पूरे पार्षद जो कांग्रेस के थे ये सब बीजेपी में आ गए। और आप सोचिए कि इनका शुद्धिकरण हो गया। नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं national dastak. अगर आप लोगों को लगता है कि कांग्रेस-बीजेपी से अलग है और bjp congress से अलग है, तो खासकर मुस्लिम समाज के लिए मैं ये बात कहना चाहता हूं, आप धोखे में हैं और आपके साथ बड़ा विश्वासघात हो रहा है। सोचिए, दुकान पर नाम लिखने को लेकर योगी सरकार की कितनी आलोचना हुई थी। सावन के महीने में नाम का नामकरण करना था, उसके बाद उनकी बड़ी आलोचना हुई, बाद में वो मामला पेंडिंग में डाल दिया गया। लेकिन हिमाचल में क्या हो रहा है, लेकिन कांग्रेस का कोई नेता नहीं बोलेगा। राजीव शुक्ला कह रहे हैं कि कुछ भी गलत नहीं हो रहा है, कुछ भी नहीं। तो कांग्रेस और बीजेपी में ही फर्क है। मैं आज सोच रहा था, मैं आज गया फरीदाबाद, बीएसपी की रैली कवर कर रहा था, तो मुझे वो लोग ज़्यादा समझदार लगे जो बहुजन लीडरशिप के साथ खड़े हैं। आप सोचिए, 60 साल तक कांग्रेस ने इस देश में राज किया, 10 साल तो खालिस तौर पर, 10 साल नहीं कहूंगा मैं, मतलब नरसिम्हा राव की सरकार हो या फिर मनमोहन सिंह की दो दो सरकारें हो, 10-15 साल राहुल गांधी के हाथ में चाबी रही, इन्होंने कुछ नहीं किया। 60 साल जो सरकार, जो पार्टी सत्ता में रहती है, वो कह रहे कि हम जाति जनगणना करवाएंगे, आपको अधिकार देंगे, आरक्षण बचाएंगे, तब क्या कर रहे थे? दरअसल ये वही कहानी है, गांव में एक रामलाल और श्यामलाल दो भाई रहता था, दो भाई।
एक बार रामलाल मुखिया बनता था तो श्यामलाल पूरे गांव में गाली देता था कि रामलाल चोर है, रामलाल चोर है, रामलाल चोर है। और उस गांव में रामलाल और श्यामलाल एक ही परिवार था, बाकी सब दलित, पिछड़ा, आदिवासी, किसान, अल्पसंख्यक था, सौ में नब्बे। रामलाल जब मुखिया था तो श्यामलाल पूरे गांव में गाली देता था, रामलाल चोर है, हटाओ, बदलो। पूरे गांव के लोगों को लगता था कि भाई श्यामलाल सही कह रहा। अगली बार श्यामलाल को चुन देते थे। फिर रामलाल शुरू करता था गाली देना, अरे श्यामलाल चोर है, चोर है, चोर है। लोगों को लगता था कि देखो रामलाल कितना ईमानदार है, अपने भाई को चोर कह रहा है। और फिर लोग रामलाल को चुन देते थे और ऐसी करते करते पचहत्तर साल निकल गए, रामलाल, श्यामलाल, श्यामलाल, रामलाल। यही हालत बीजेपी और कांग्रेस की है। साठ साल कांग्रेस ने राज किया, बीजेपी वालों ने कहा चोर है, चोर है, और तमाम दलित, पिछड़े, आदिवासी नेता लालू यादव, मुलायम सिंह यादव, रामविलास पासवान, सब पहले किससे लड़ रहे थे? कांग्रेस से लड़ रहे थे। साठ साल तक उन्होंने मजा लिया, कुछ नहीं किया S C, S T, OBC के लिए। जनरल कैटेगरी का तब भी बल्ले बल्ली थी। अब पंद्रह साल बीजेपी मजा ले रही है, फिर लालू यादव, मुलायम सिंह यादव सब बीजेपी से लड़ रहे हैं, सारे कांग्रेसी बीजेपी में चले आते हैं। फिर सारा जब कांग्रेस की बारी आएगी तो बीजेपी वाली कांग्रेस में चले जाएंगे, और दलित पिछड़ा सिर्फ और सिर्फ या तो ताली पीटिए, हम लोग रामलाल और श्यामलाल के हालत, तो अब मुसलमानों की भी यही हालत हो गई है। मैं फिर कह रहा हूं, रैली में देख के मुझे लगा कि इस देश में पचहत्तर साल में अगर S C, S T, O B C को हक नहीं मिला है तो इसकी वजह रामलाल और श्यामलाल है, बीजेपी और कांग्रेस है। सोचिए, बीपी सिंह की सरकार बनी, बीपी सिंह की सरकार बनी, मंडल कमीशन लागू हुआ, बाबा साहब को भारत रत्न मिला, सरकार किसने गिराया बताइए? बीजेपी ने गिरा दिया। और जब देवगौड़ा, जब जनता दल की मिलीजुली सरकार बनी, जब देवगौड़ा प्रधानमंत्री थे ओबीसी के, तब सरकार किसने गिराई? कांग्रेस ने। कांग्रेस ने कई सरकारें गिराई है। बाबू जगजीवन राम को पार्टी से क्यों बगावत करनी पड़ी? किसान नेता चौधरी चरण सिंह क्यों कांग्रेस छोड़ा? उनकी सरकार किसने गिराई? इंदिरा गांधी ने, कांग्रेस ने। बीपी सिंह पिछड़ों की सरकार किसने गिराई? राजीव गांधी ने, कांग्रेस ने। बीजेपी ने भी सरकार गिराई। तब तो सोचिए, ये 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 है रा, रामलाल और श्यामलाल की कहानी, और दलित पिछड़ा उसमें फंसे हुए हैं। सोचिए, अभी मदनी साहब कह रहे हैं कि सी एन आर सब सही है, तमाम मुस्लिम समाज के लोग उनके पीछे पड़े हैं, बिल्कुल सही नहीं है। लेकिन सोचिए, राम मंदिर के ताले किसने खोले?
सीएनआरसी का पहला कंसेप्ट राजीव गांधी ने नॉर्थ ईस्ट में दिया। राजीव गांधी ओबीसी आरक्षण के खिलाफ थे। जब कांग्रेस सत्ता में होती है तो बीजेपी bahujan bahujan दलित पिछड़ा करती है, और जब बीजेपी सत्ता में, इसलिए मैं कह रहा हूं इस देश के दलित पिछड़ों को बैकवर्ड लीडरशिप वाली पार्टियां चुननी पड़ेगी। और एक और बात बता रहा हूं, सोचिए, इस देश में परिवारवाद जातिवाद से ज़्यादा खतरनाक है, ये बात ठीक है, लेकिन जातिवाद सोचिए, कांग्रेस में अगर कोई दलित पिछड़ा कोई प्रधानमंत्री होता, बनता आज तक नहीं बनने दिया उन्होंने। एक अल्पसंख्यक प्रधानमंत्री बने मनमोहन सिंह, तो उन्होंने देश की तरक्की की, नो डाउट, लेकिन उनके साथ क्या-क्या व्यवहार हुआ आप सब जानते हैं। सीताराम केसरी के साथ क्या हुआ आप सब जानते हैं। चौधरी चरण सिंह के साथ क्या हुआ आप सब जानते हैं। बीपी मंडल के साथ कांग्रेस ने क्या किया आप सब जानते हैं। रामविलास जी ने तो कहा कि हमें तो राहुल गांधी ने समय नहीं दिया, तब ये लोग किसी से मिलते नहीं थे। इनको, इनको सीताराम केसरी तब याद आए जब ये बुरे वक्त में थे, लेकिन जब प्रधानमंत्री बारी आती थी तो या तो नेहरू, इंदिरा, राजीव या लाल बहादुर शास्त्री या पीवी नरसिम्हा राव, और एक इन्होंने अल्पसंख्यक समाज से मनमोहन सिंह को बनाया। सबसे मिला जुला के मनमोहन सिंह का यूपीए वन शानदार रहा, जिसमें अर्जुन सिंह शिक्षा मंत्री थे, उन्होंने ओबीसी का रिजर्वेशन इंप्लीमेंट किया कॉलेज यूनिवर्सिटी में, बाकी कुछ नहीं मिला। लेकिन जब भी दलित पिछड़े वाली बैकवर्ड वाली सरकारें आई तब जाके आपको कुछ मिला। इसलिए मैं कह रहा हूं इस देश के 90% लोगों को या तो मिलीजुली सरकार या अपनी सरकार और मुस्लिम समाज को खाली सोचना चाहिए, और दलित पिछड़ों को भी सत्ता के साथ बात करनी चाहिए। आप कब तक विपक्ष के लिए करते रहेंगे? तो ये स्थिति है। सोचिए, आज नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री हैं, वो ओबीसी कैटेगरी में अपने आप को मानते हैं, भले आरएसएस का कंट्रोल है, उसके बाद भी नरेंद्र मोदी ने नीट में, नीट यूजी पीजी में रिजर्वेशन लागू हुआ है, एससी एसटी एक्ट को रिस्टोर करना पड़ा। लेकिन मैं फिर कह रहा हूं, कांग्रेस के समय जो महीन हो रहा था बीजेपी में डंके की चोट पर हो रहा है। अगर बीजेपी नहीं बदलती है तो मैं फिर कह रहा हूं, आपने 60 साल कांग्रेस को देख लिया, 15 साल बीजेपी को देख लिया, आप bahujan लीडरशिप वाली सरकार बनाइए, नहीं तो यूपी में भी दुकान पर नाम लिखना पड़ेगा और हिमाचल में भी दाम, दुकान पर ना, नाम लिखना पड़ेगा। नहीं तो आपको सोचिए जरूर, यूपी में भी नाम लिखना पड़ेगा, हिमाचल में भी नाम लिखना पड़ेगा, और आप जयपुर में जिताएंगे कांग्रेस को और बन जाएगी वो बीजेपी। तो ये सब चल रहा है। और इसलिए मैं कह सोचिए अमन चोपड़ा किस तरह से मुसलमानों को लगातार बदनाम कर रहा है। तो इस देश के मुस्लिम समाज को समझना चाहिए कि जब तक अगर उनको सचमुच सेकुलर पॉलिटिक्स चाहिए, उनको काम रोजी रोटी की पॉलिटिक्स चाहिए, तो वो कांग्रेस के डीएनए में तो नहीं है, न बीजेपी के बीजेपी के डीएनए में है, न ममता बनर्जी के डीएनए में है। सवर्ण लीडरशिप के डीएनए में हिंदू मुस्लिम है। अरविंद केजरीवाल ने खुल के कहा कि मैं मैं सिर्फ और सिर्फ आरएसएस और बीजेपी के नेताओं के गठबंधन में हूं। अभी ममता बनर्जी के यहाँ सोचिए, बिहार के पिछड़े छात्रों को मारा गया है, मारने वाला कौन है? भट्टाचार्य। तो ये ये स्थिति है। सोचिए, एक मिश्रा नाम है हिमांशु मिश्रा, वो टीवी पर कह रहा है कि मैं बिहार से हूं, झूठ बोला, वो कानपुर का है। उसने कहा मेरा आईआईटी में दाखिला हो रहा था, ये भी झूठ है। मैं छियानवे लाख रुपया हार गया, ये सच है, लेकिन उन्होंने लोगों को ठगा है उस शख्स ने। और इसी देश में एक अतुल नाम का दलित छात्र मुजफ्फरनगर का, जो सचमुच में आईआईटी जिसको दाखिला होना था, सत्रह हजार रुपये नहीं हुए, और जो साहूकार ब्याज पर पैसे देता था उसने जलन से कि ये इसका बच्चा आईआईटी कर जाएगा, उसने पैसे देने से मना कर दिया। ये सर छोटू राम के साथ भी हुआ था। तो सोचिए इस तरह से ये हालत है। और बीजेपी का एक विधायक फिर जेल जा रहा है कर्नाटक में। वहीं देवेंद्र फडणवीस जो ब्राह्मण समाज से, वो कह रहे हैं कि अजीत पवार की वजह से हम लोकसभा चुनाव हारे हैं। पांच परसेंट वोट नहीं होगा देवेंद्र फडणवीस को, और वो मराठी नेता अजीत पवार को दोषी बना रहे हैं, जबकि अजीत पवार न जाते तो उनकी सरकार न चलती। शिंदे भी मराठे समाज से हैं, वो न रहते तो सरकार न बनती। तो सोचिए, सवर्ण लीडरशिप वाली जो पार्टियां होती है, चाहे वो कांग्रेस हो, आम आदमी पार्टी हो, बीजेपी हो, ममता बनर्जी हो, आप लोग बताइए वो पहले अपना परिवार देखेंगे, उसके बाद अपना समाज देखेंगे या दलित पिछड़ा देखेंगे? मुझे लगता है कि इस देश में सब लोग अपना पहले परिवार देखते हैं, ये सच है, लेकिन परिवार के बाद सब लोग अपनी जाति, बिरादरी और समाज देखते हैं। तो लालू यादव का पेट भर जाएगा अपना परिवार से तो वो समाज के लिए करेंगे, मुलायम सिंह यादव का भी पेट भर जाएगा तो वो अपने समाज के लिए करेंगे, दलित पिछड़ा आदिवासी किसान अल्पसंख्यक नेताओं का जब पेट भर जाएगा तो वो समाज के लिए करेंगे। उसी तरह से सवर्ण समाज का नेता भी पहले अपना जब परिवार का पेट भर जाएगा तो वो अपने समाज के लिए करेगा। ये बात मुस्लिम समाज को भी समझ, इसलिए मैं कह रहा हूं कि भारत एक जाति प्रधान देश है और मैंने फैक्ट के साथ बताया कि कांग्रेस और बीजेपी में बहुत अंतर नहीं है। जब तक इस देश के एससी एसटी ओबीसी किसान पार्टी कोई हो, bahujan नेताओं को नहीं चुनेंगे, bahujan लीडरशिप वाली पार्टियों को नहीं चुनेंगे। जैसे अभी बीजेपी का ओबीसीकरण हो रहा है, कांग्रेस डर के ओबीसीकरण करने की बात करे, लेकिन सवाल है कि लीडरशिप किसके हाथ में है।
खड़गे जी क्या मुखौटा है? सोचिए, क्या लीडर ऑफ अपोजिशन किसी दलित पिछड़े को नहीं बनाया जा सकता था? आप लोग अपनी राय जरूर दीजिए। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SCRIBE करने के लिए रेड कलर के SCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।